तो चलो आपने गरुड़ पुराण का वो श्लोक दिखा दिया, या फिर फिल्म में भीष्म पितामह का भी उन्होंने उल्लेख किया है कि भीष्म पितामह ने भी अपनी मृत्यु को रोक करके रखा था, तो उत्तरायण शुरू होने के बाद में ही उन्होंने अपना शरीर त्यागा, बराबर ना। तो उसका भी उन्होंने उल्लेख किया है कि दक्षिणायन में मृत्यु होती है तो सदगति नहीं होती, उत्तरायण में मृत्यु होती है तो सदगति होती है, ऐसा भी शास्त्रों में उल्लेख आता है। पर भाई शास्त्रों का उल्लेख करना ही था तो शास्त्रों में तो ये भी कहा है कि मृत्यु। ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम, सबका स्वागत है दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों इस सप्ताह यानी तीस अगस्त को रिलीज हुई पांचवी फिल्म का अभी हम Review करने जा रहे हैं। इससे पहले चार फिल्मों के Review मैंने कर दिए हैं, the crow, the diary of West Bengal, पड़ गए पंगे और अफ्रेड, इन चार फिल्मों के Review मैंने कर दिए हैं। पांचवी फिल्म है A Wedding Story, जिसके बाद जिसके बारे में अभी हम चर्चा करने वाले हैं। फिल्म मात्र एक घंटे और पचास मिनट की है, हॉरर फिल्म है, हिंदी हॉरर फिल्म। अब पता नहीं बिल्कुल ही ज़ीरो प्रमोशन के साथ में इसको रिलीज़ किया गया है। मैं पक्का कह सकता हूँ कि आप में से बहुत सारे मित्रों ने इस फिल्म का नाम भी इससे पहले नहीं सुना होगा। हालांकि फिल्म देखे तो अच्छी खासी फिल्म बन, ठीक ठाक बनी हुई है, टेक्निकली फिल्म अच्छी बनी हुई है, कास्टिंग वगैरह में भी जैसे कि वैभव तत्व आदि आदि जाने पहचाने चेहरे भी फिल्म में हमें दिखाई देते हैं। फिल्म भी ठीक ठाक बनी हुई है, हॉरर फिल्म ठीक ठाक मतलब टेक्निकली मैं कह रहा हूँ, फिल्म में जो बातें दिखाई है <laughs> वो, वो उस, उसके बारे में आगे मैं चर्चा करूँगा। टेक्निकली दिखने में कम से कम अच्छी प्रोडक्शन वैल्यू की फिल्म दिखती है, परंतु फिर भी ज़ीरो प्रमोशन के साथ में इसको इस हफ्ते रिलीज़ किया है। अब फिल्म की थीम, कहानी, स्पॉयलर्स आ सकते हैं इसके बाद में, ठीक है ना। तो फिल्म की शुरुआत में गरुड़ पुराण का एक श्लोक उन्होंने दिखाया है, जिसमें कहा है कि पंचक में अगर किसी की मृत्यु होती है तो उसकी सद्गति नहीं होती, और उसकी सद्गति के लिए फिर आ, कुछ एक परंपरा है कि गेहूं के आटे के कुछ ऐसे चार आकृति बना करके उनका भी अंतिम संस्कार किया जाता है। इस प्रकार की कुछ परंपरा है, ऐसा कहा गया है। तो यही कहानी का बेस उन्होंने बनाया है। तो एक विदेश से आया हुआ, पढ़कर आया हुआ एक लड़का है, उसके पिता की मृत्यु होती है, तो वो बहुत ज़्यादा दुखी है, परेशान है, बाहर से पढ़कर आया है, रीति रिवाज परंपराओं में उसका बिल्कुल भी विश्वास नहीं है। तो आते ही वो परिवार का विरोध करता है, सब कुछ, ये सब क्या फालतूगिरी चल रही है, हाँ ये क्या वूडू डॉल्स वगैरह बना करके आप लोग यहाँ पर काला जादू वगैरह क्या कर रहे हो, ये सब नहीं, मैं नहीं चलने दूंगा, शांति से अंतिम संस्कार भी आप लोग नहीं करने दे रहे क्या वगैरह। तो वो जो कुछ पांच आकृतियाँ उन्होंने बनाई हुई होती है उनको साइड कर देता है, उनका अंतिम संस्कार वो नहीं करने देता। और जो पंडित जी वहाँ पर आए हुए होते हैं अंतिम संस्कार करने के लिए, वो भी क्रोधित हो जाते हैं और कहते हैं कि नहीं, मुझे अब यहाँ पर रहना ही नहीं है और दक्षिणा वगैरह भी रहने तो मैं चला जा रहा हूँ, ऐसे रीति रिवाज परंपराओं का अपमान करोगे तो मैं यहाँ पर नहीं रुकूंगा। तो वो चले जाते हैं। जो कुछ वो गेहूं के आटे की आकृतियाँ बनाई हुई होती है उनका भी अंतिम संस्कार नहीं होता, और बाद में जो भी दाह संस्कार था वो हो जाता है।
अब इसके बाद में वो आते हैं, उनका एक फार्म हाउस है कहीं पर, तो फिल्म का जो मुख्य पात्र है वैभव तत्ववादी, उन्होंने ये कैरेक्टर प्ले किया है, विक्रम नैन उस पात्र का नाम है। तो वो अपने उस भाई के साथ में उस फार्म हाउस पर आता है। उस गाड़ी में साथ में वो जो गेहूं के आटे की कुछ आकृतियाँ बनी हुई होती है वो भी गाड़ी में पीछे वो साथ में उस घर में लेकर के आ जाते हैं। अब इसके बाद में जो विक्रम का पात्र है, वैभव तत्ववादी ने जो कैरेक्टर प्ले किया है, उसका विवाह होने वाला होता है। तो ये जो विदेश से पढ़कर आया था वो तो चला जाता है वापस, और बाकी यहाँ पर इस फार्म हाउस में ही जहाँ पर वो गेहूं के आटे की आकृतियाँ आ गई है, उस फार्म हाउस पर ही ये शादी अभी होने वाली है। शादी की तैयारी तैयारियाँ वगैरह शुरू हो जाती है और कुछ लोगों को वहाँ पर अभी कुछ सुपर नेचुरल ऐसी कुछ घटनाएं देखने को मिलती है। अब पांच गेहूं के आटे की ये आकृतियाँ होती है तो एक एक करके मृत्यु होने लग जाती है। तो वो शुरुआत में पता होता है कि वो आगे कहाँ पर इस कहानी को लेकर के जाने वाले हैं। एक एक करके मृत्यु होती है। अब आखिरी मृत्यु जब होनी बाकी होती है ना, उससे पहले पता चलता है कि अगर इस बीच में घर में कोई गर्भवती हो जाता है तब तो कुछ बहुत बड़ा अनर्थ हो जाएगा। तो शादी होने वाली, शादी से पहले ही जो पत्नी है विक्रम की, वो गर्भवती हो जाती है, पता चलता है। अब इसके बाद में विक्रम तो परेशान हो जाता है। इस बीच में जो विदेश चला गया था ना, जिसने ये पूरी <laughs> परंपरा नहीं होने दी थी, वो विदेश से वापस आ जाता है और वो भी वो कह देता है कि भाई मुझे भी कुछ अजीब अजीब दिख रहा है, भाई मेरे से गलती हो गई, मैंने वो उस समय वो अंतिम संस्कार ठीक से परंपरा के अनुसार नहीं होने दिया। और फिर अब जो विक्रम है वो परेशान हो जाता है कि यार मेरी पत्नी वो गर्भवती है, उसको बचाना है तो क्या करना होगा। तो फिर वो एक पहाड़ी पर एक कोई महात्मा दिखाए हैं जो ध्यान मुद्रा में बैठे हुए होते हैं। हालांकि उनको किसी ऋषि की तरह मतलब हाँ, भगवा वस्त्र आदि हो, तपस ऐसा नहीं दिखाया है, कंबल ओढ़ा हुआ है, ध्यान मुद्रा में है, ठीक है, मतलब ध्यान मुद्रा में है तो कंबल में भी कोई दिक्कत नहीं है। मुझे लगा वो महात्मा दिखाए हैं तो शायद अभी वो कुछ बहुत ज्ञान की बात बताएंगे, हाँ, कुछ बहुत बढ़िया वो बात बताएंगे जिससे ये पूरे परिवार का जो कुछ भी अज्ञान है वगैरह जो दूर हो जाएगा, हाँ, कुछ भगवान नाम की महिमा वगैरह बताएंगे, कुछ ऐसा। पर वैसा तो कुछ भी नहीं। अब वो जो ध्यान मुद्रा में महात्मा बैठे हुए हैं, वो जो कुछ भी बातें वहाँ पर कहते हैं, भाई कोई सेंस ही नहीं था उन बातों का। क्या कह रहे थे मुझे ही कुछ राइटर ने क्या लिखा है पता नहीं, वही जाने भाई। क्या उन्होंने कहा कि भाई जब निर्णय लेने का समय आएगा तो पीछे मत हटना, निर्णय ले लेना, इस प्रकार का कुछ वो बात कहते हैं। महात्मा है, ज्ञान की बात करनी चाहिए थी, तो वो क्या कह रहे हैं। और इसके बाद में विक्रम क्या करता है, विक्रम कर लेता है आत्महत्या, सुसाइड। <laughs> गाड़ी लेकर के जाता है, टक्कर कर देता है, एक्सीडेंट हो जाता है, उसकी मृत्यु हो जाती है और उसके बाद में उसकी पत्नी और बेटे की जान बच जाती है, पांच मृत्यु हो गई तो। मतलब ये एंडिंग, बस ये एंडिंग।
भाई मतलब सबसे पहली बात तो मैं शुरुआत में जब फिल्म देखने के लिए गया तो मुझे लगा आ, कि यार ये विदेशी विदेश से आया पढ़कर आया हुआ लड़का है, परंपराओं का विरोध कर रहा है, तो ये फिर से वही कोई हिंदू संस्कृति परंपरा का मजाक उड़ाने वाली फिल्म होगी, ऐसा मुझे शुरुआत में लगा। थोड़ी देर बाद मैं देख रहा हूँ कि नहीं यार, ये तो उस परंपरा का पालन नहीं हुआ, इस कारण से सच में इस घर पर संकट आया है, ऐसा दिखाया है। चलो वैसा भी आप दिखाना था आपको तो भाई कुछ आप बाद में कुछ ज्ञान की बात वो जो महात्मा दिखाए हैं उनसे वो कुछ दिखा देते, क्योंकि शास्त्रों में चलो आपने गरुड़ पुराण का वो श्लोक दिखा दिया, या फिर फिल्म में भीष्म पितामह का भी उन्होंने उल्लेख किया है कि भीष्म पितामह ने भी अपनी मृत्यु को रोक करके रखा था क्योंकि उन्हें इच्छा मृत्यु का वरदान था। तो उत्तरायण में उनकी मृत्यु हो, ये भीष्म पितामह उनकी इच्छा थी, तो उत्तरायण शुरू होने के बाद में ही उन्होंने अपना शरीर त्यागा, बराबर ना। तो उसका भी उन्होंने उल्लेख किया है कि दक्षिणायन में मृत्यु होती है तो सदगति नहीं होती, उत्तरायण में मृत्यु होती है तो सदगति होती है, ऐसा भी शास्त्रों में उल्लेख आता है। पर भाई शास्त्रों का उल्लेख करना ही था तो शास्त्रों में तो ये भी कहा है कि मृत्यु से पहले अगर भगवान के नाम का जाप भी कर लिया जाए तो भी दुर्गति नहीं हो सकती। श्रीमद् भागवत पुराण में तो अजामिल की कथा आती है कि अजामिल नाम का एक ब्राह्मण था, पत्नी थी, परिवार था उसका। पर एक दिन मतलब पहले तो काफ़ी वो प्रामाणिक निष्ठावान वगैरह होता है अपने कार्य कर्म को लेकर के, पर एक दिन वो एक वैश्या को देख लेता है, उसके रूप पर वो मोहित हो जाता है, उस वैश्या को घर लेकर के आता है, उस वैश्या के साथ में वो संसार बसाता है अपनी पत्नी का त्याग करके। उस वैश्या से उसे नौ पुत्र हो जा, नौ बच्चे होते हैं, पुत्र पुत्री जो भी है, बच्चे होते हैं नौ। तो ऐसे में एक दिन उनके गांव में सत्संग होता है, वो सत्संग की जो संत होते हैं उनके घर आकर के रुकते हैं। जो पत्नी होती है जो वैश्या, तो वो उन संत महात्माओं की सेवा आदि करती है उन संतों का। तो ये अजामिल तो गुस्सा हो जाता है घर पर आने के बाद में। तो अब संत देखते हैं कि भाई सेवा हुई है हमारी, तो इसका कुछ भला हो जाए। तो अजामिल से कहते हैं कि चलो ठीक है, एक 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 वचन दे दो मुझे बस कि तुम्हारा अगर इसके बाद बच्चा होता है तो उसका नाम तुम नारायण रख देना। तो अजामिल कहता है ठीक है, उसे दसवां बच्चा होता है, उसका नाम वो नारायण रख देता है। अब उस दसवें बच्चे के प्रति उसका इतना मोह, इतना ही आसक्ति, इतना प्रेम, दिन रात उस बच्चे का नाम ले वो नारायण नारायण कहा गया, नारायण कहा गया, नारायण नारायण नारायण। अब शरीर तो जर्जर हो गया था, वृद्धावस्था आ गई, मृत्युशैया पर वो लेटा हुआ है, उस समय भी बस नारायण नारायण का जाप कर रहा है। ऐसे में यमदूत उसे लेने के लिए आते हैं, पर तभी वैकुंठ से भगवान विष्णु के दूत वहां आ जाते हैं और यमदूत उसे कहते हैं कि ना, इसको तुम छू नहीं सकते, भले ही जीवन में इसने कितने भी कुकर्म किए क्यों ना हो, इसने मृत्यु के समय नारायण नाम का जाप किया है, इसको यमदूत छू नहीं सकते, इसकी दुर्गति नहीं हो सकती।
और ऐसी तो कई सारी कथाएं शास्त्रों में आती है, पुराणों में आती है। पौराणिक कथाएं वो प्रतीकात्मक कथाएं होती है, परंतु अगर पुराणों का, जैसे कि गरुड़ पुराण का आपने उल्लेख दिया, प्रतीकात्मक कथाएं होती है, उनका उद्देश्य है कि हम उपनिषदों के, श्रुतियों के सार की तरफ, उनके ज्ञान की तरफ हम जीवन में आगे बढ़े। उनका उद्देश्य कोई भय उत्पन्न करना नहीं होता कि जीवन में हम भगवत नाम स्मरण, चिंतन, ब्रह्म विद्या, वैदिक दर्शन, उसकी तरफ हम आगे बढ़े, क्योंकि जीवन में मुक्ति ही सर्वोपरि है और मुक्ति के मार्ग की तरफ हम आगे जाए तो वो तो जीवन मुक्त महात्मा हो जाते हैं। वो तो अपने शरीर को मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार से परे हो जाते हैं। अपने आत्मस्वरूप का जिन्होंने ज्ञान प्राप्त कर लिया है, उनका शरीर कब जाए, दक्षिणायन में जाए, उत्तरायण में जाए, किस भी तिथि में जाए, उस, उनकी तो वो जीवन मुक्ति वो प्राप्त कर लेते हैं। तो जीवन मुक्ति की महिमा बताने के लिए शास्त्रों में ये कहा है कि तुम हम कुकर्मों से बचे, वैदिक जो ज्ञान है, वैदिक दर्शन का जो ज्ञान है, ब्रह्म विद्या है, आत्मविद्या है, उसकी तरफ हम आगे बढ़े, जीवन में जीवन मुक्ति प्राप्त कर ले, जीते जी मुक्ति हम प्राप्त कर ले। बाद में कहीं पर जाकर स्वर्ग का सुख मिलेगा या नर्क का भय मिलेगा, इससे हम जीते जी मुक्त हो जाए। हाँ, तो ये कैवल्य पद, वो ब्रह्म विद्या, वो आत्मविद्या, वो आत्म साक्षात्कार, इसका महत्व बताने के लिए शास्त्रों में ये बातें आती है। कोई भय उत्पन्न करने के लिए, डराने के लिए अध्यात्म का मार्ग नहीं है। अध्यात्म का मार्ग तो सारे भयों को मुक्त करने, करने से ही आध्यात्मिक मार्ग की शुरुआत होती है। निर्भय बनो, निर्भय बनने से, भय का त्याग करने से ही अध्यात्म मार्ग की शुरुआत होती है। और जब हम आत्मस्वरूप का ज्ञान करते हैं तो उस अभय पद में, निर्भय पद में हम स्थित होते हैं। तो अध्यात्म तो सब भयों से मुक्त करता है। हमारी सभ्यता, हमारी संस्कृति तो उसका बेसिक फिलॉसफी, वैदिक दर्शन ही यही है कि जो कण कण में व्याप्त सच्चिदानंद घन परब्रह्म परमात्मा है, वे ही हमारे आत्मा बन करके बैठे हैं और वही आत्म तत्व मैं हूं। अहम ब्रह्मास्मि तत्वमसि प्रज्ञानम ब्रह्म अयम आत्मा ब्रह्म, ये चार वेदों के चार महामंत्र हैं। तो हमारी संस्कृति तो सभी भयों से मुक्त करके जीवन मुक्त होना सिखाती है, न स्वर्ग की लालसा दिखाती है, न नर्क का भय दिखाती है। जीते जी मुक्त हो जाओ, बाद में किसने देखा है। ये हमारी वैदिक फिलॉसफी है। और आप मतलब ठीक है, परंपरा का पालन नहीं किया तो बाद में वो जो ज्ञानी महात्मा दिखा है उनसे कोई अच्छी ज्ञान की बात बुलवा देते। भाई आप क्या फिल्म के एंडिंग, मतलब ये फिल्म देखने के बाद में कोई व्यक्ति अध्यात्म से जुड़ेगा या दूर हो जाएगा? इसकी जो मेकर्स है उन्हें हृदय पर हाथ रख के सोचना चाहिए कि आप हॉलीवुड की Horror Films अगर देखेंगे ना, उसमें आप देख लीजिए किसी व्यक्ति को पोजेस्ड जब वो दिखाते हैं ना किसी घोस्ट वगैरह से, भूत वगैरह से, तो उस घोस्ट को, उस भूत को वो कुछ पेगन कल्चर से दिखाएंगे ना, एंशिएंट कल्चर से, जिनको डेविल वर्शिपर्स कहते हैं, उससे वो ऑब्सेस्ड होगा। फिर कोई पादरी आकर के वहाँ पर एग्जॉर्सिज्म करेगा और उसको ठीक कर देगा। वो इस प्रकार की थीम यूज़ करते हैं। पर हम तो अपनी ही संस्कृति परंपराओं को लेकर के और ज़्यादा भय उत्पन्न कर रहे हैं दर्शकों के मन में, ऐसा मुझे कम से कम लगा ये फिल्म देख करके। चलिए, बाकी ओवरऑल प्रोडक्शन वैल्यू ठीक ठाक थी फिल्म की, अच्छी लगती है फिल्म दिखने में, विजुअल्स वगैरह ठीक ठाक बजट के साथ में बनी हुई फिल्म है। परफॉर्मेंसेस वगैरह भी फिल्म में सभी के बढ़िया थे, इसमें कोई संदेह नहीं। पर बेसिक जो फिल्म की जो भी कंसेप्ट थीम उन्होंने उपयोग किया है वो मुझे कम से कम पसंद नहीं आया। बाकी तो एंगेजिंग तो नहीं थी। मैं ठीक है, शुरुआत में हम देखते जाते हैं पर बाद में वही बातें बार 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 होने लग जाती है, फिर उसमें कुछ डर भी नहीं रहता कि यार चलो यार पांच आ, वो आकृतियाँ बनी है गेहूं के आटे की तो पांच मृत्यु होंगी वो पहले ही पता होता है, तो वही बातें थोड़े थोड़े देर बाद रिपीट भी होने लग जाती है। तो ना उस दृष्टि से भी कुछ एंगेजिंग वगैरह मुझे तो कम से कम नहीं लगी। मैं A Wedding Story को दूंगा two out of ten stars. Parental guidance की बात करें तो यूएस सर्टिफिकेट के साथ इसे थिएटर में रिलीज़ किया गया है। फिल्म में कोई सेक्स न्यूडिटी वगैरह तो नहीं थी, कोई ख़ास ऐसा वायलेंस वगैरह भी नहीं है, और बाकी कोई ऐसा बहुत डरावना ऐसा कोई सीन भी फिल्म में नहीं था। बाकी जिन मित्रों ने इस फिल्म को देखा है, आपका अनुभव कैसा रहा मुझे अपने नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।